Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपको ये किटी वाला face mask बनाना बताने वाली हूँ। तो इसके लिए सबसे पहले हम हमेशा की तरह एक नॉट लगाएंगे और इसमें इस तरह से crosia हुक को फंसा लेंगे। अब हमें टोटल 15 चेन चाहिए होंगी। मास्क बनाने के लिए हमें टोटल 15 चेन चाहिए होंगी। तो हम क्या करेंगे, पहले हम 14 चेन बनाएंगे, ठीक है। 14 चेन बनाने के बाद जो 14 नंबर की चेन है, ये देखिए 14 नंबर की चेन पे हम इस तरह अंगूठा रख लेंगे और दो एक्स्ट्रा चेन बनाएंगे। ये जो दो एक्स्ट्रा चेन है ये हमारा एक फंदे की तरह काउंट होगी। तो जो 14 नंबर की चेन है उसमें अब हम एक हाफ डबल क्रोशिया निकाल लेंगे। तो ये देखिए ये जो दो एक्स्ट्रा चेन ली थी ये हमारा एक फंदा हो जाएगा, तो हमारे पास टोटल 15 फंदे हो जाएंगे। तो अब हम हर चेन में जो हमने 14 चेन बनाई थी सब में एक एक डबल क्रोशिया निकालते हुए ये राउंड कंप्लीट कर लेंगे। टोटल 15 चेन हमारे पास हो जाएंगी। और ये देखिए मैंने 7 चेन इधर से गिन ली, 7 इधर से गिनी और बीच की जो चेन थी हमारी 8 नंबर की, इसमें हमने एक सेफ्टी पिन इस तरह लगा दी। ये सेफ्टी पिन हमने इसलिए लगाई है क्योंकि हमें बीच में हर बारी हर लाइन में एक एक फंदा इंक्रीज़ करना होगा। तो ये देखिए पहले वाली चेन को छोड़ के सेकंड वाली चेन से मैं अपनी दूसरी लाइन की बुनाई शुरू करूँगी इस तरह से, क्योंकि जो हम दो टर्निंग चेन लेंगे वो हमारा एक फंदे की तरह काउंट होता है। तो अब मैं ये सेफ्टी पिन को निकाल दूँगी और सेफ्टी पिन को निकालने के बाद ये जो सेंटर वाला फंदा है इसमें मैं दो बार डबल crosia निकाल लूँगी। एक बार निकाला मैंने और उसी चेन में मैं दूसरी बार भी डबल crosia निकाल लूँगी, ठीक है। तो यहाँ पे मेरा एक फंदा इंक्रीज़ हो गया इस लाइन में। इसके बाद जो बाकी की चेन है सब में मैं इस तरह से एक एक हाफ डबल crosia निकाल लूँगी, ठीक है। और ये जो दो डबल crosia हमने एक साथ निकाली है ना, इसके बीच में फिर से मैं सेफ्टी पिन लगा दूंगी ताकि अगली चेन में मुझे याद रहे कि मुझे इसके बीच में फिर से एक फंदा इंक्रीज़ करना है, ठीक है। तो मैं ये राउंड कंप्लीट करके वापस यहाँ पे आ गई हूँ। ये देखिए फिर से मैं यहाँ बीच में आ गई हूँ और यहाँ से मैं सेफ्टी पिन को हटा के यहाँ पे देखिए मैं फिर से आपको एक बार दिखा रही हूँ। ये मैंने एक बार double crochet half double crochet लिया और दूसरी बार भी हाफ डबल crosia लिया, ठीक है। इसी तरह से हाफ डबल crosia से लेते हुए बार बार हम इसमें टोटल 12 राउंड कंप्लीट कर लेंगे, ठीक है। इस तरह से बीच में एक एक फंदा इंक्रीज़ करते हुए जाएंगे। ये देखिए मैंने 12 राउंड इसके कंप्लीट कर लिए हाफ डबल crosia से और बीच में मैं एक एक फंदा इंक्रीज़ करती हुई गई थी, तो मेरा मास्क काफ़ी बड़ा हो गया है। अब यहाँ से हम बिना इंक्रीज़ करे एक लाइन कंप्लीट करेंगे, ठीक है। अगर आपको और भी बड़ा मास्क बनाना है तो एक लाइन की जगह आप 2, 3 या 4 लाइन भी कम बीच में कर सकते हैं इस तरह से। क्योंकि मुझे ज़्यादा बड़ा मास्क नहीं बनाना है तो मैंने एक ही लाइन बिना इंक्रीज़ करे निकाली है। अब इसके बाद ये देखिए इसके बाद हमने बारह लाइन इंक्रीज़ की थी फंदों की, अब हम डिक्रीज़ करेंगे। तो हमें क्या करना है, हमने फिर से सेंटर वाले फंदे में सेफ्टी पिन लगा ली है। यहाँ से यहाँ तक मैं बुन लूँगी और ये देखिए अब मैं सेफ्टी पिन के पास आ गई हूँ और मैं यहाँ से इसको निकाल के और अब हम डिक्रीज़ करेंगे, ठीक है। पहले हम इंक्रीज़ कर रहे थे, अब डिक्रीज़ करेंगे। तो हम कैसे करेंगे, एक चेन में हम हाफ डबल क्रोशिया निकालेंगे, उसे पूरा कंप्लीट नहीं करेंगे और फिर दूसरी चेन में हाफ डबल क्रोशिया को निकालेंगे और उन दोनों को साथ में निकाल देंगे और फिर आगे हम सारे चेन में एक एक हाफ डबल क्रोशिया बुनते हुए चले आएंगे। ये देखिए इस तरह से हमारा मास्क मुड़ने लगेगा, थोड़ा सा मास्क की शेप में आने लगेगा। दो चेन लेके हम वापस से बीच में आएंगे और मैं फिर से आपको इसमें डिक्रीज़ करके दिखाती हूँ। ये देखिए मैं वापस से बीच में आ गई हूँ। आप फिर से देखिए ध्यान से, मैं पहली चेन में डालूंगी और इस तरह से निकाल के लाऊंगी और फिर अगली चेन में डालूंगी और इस तरह से निकाल के लाऊंगी और साथ में इन सब फंदों को निकाल दूंगी। तो ये इस तरह से हमारा हर लाइन में एक एक फंदा कम होता हुआ चला जाएगा। तो दो लाइन हमने डिक्रीज़ कर ली, उसके बाद मैं दस लाइन और करूँगी तो ये मेरा इतना बड़ा मास्क कंप्लीट हो जाएगा। इसके बाद मैं एक लाइन बिना फंदे डिक्रीज़ करे और बुन लूँगी पंद्रह फंदों की। जब लास्ट में हमारे पंद्रह फंदे रह जाएंगे तो हमें लाइन नहीं बुननी है। उसके बाद मैं इस तरह से इसकी डोरी बना लूँगी बांधने वाली चेन बनाकर और इस तरह से स्लिप स्टिच से इसे जॉइन कर दूँगी। जॉइन करने के बाद एक चेन लेके इसको काट दूँगी और काटने के बाद इसको मैं इसी में मर्ज कर दूँगी, ठीक है। इसके बाद हम इसके कान बनाएंगे। ये मैंने एक नॉट लगा के उसमें तीन हाफ डबल क्रोशिया निकाल ली थी। अब तीन हाफ डबल क्रोशिया के ऊपर मैं चार हाफ डबल क्रोशिया निकालूंगी। इसी तरह से पलट पलट के हम हर लाइन में डबल क्रोशिया एक एक दो दो बढ़ाते जाएंगे तो ये एक ट्रायंगल जैसा बन जाएगा हमारे पास कान के लिए। देखिए इस तरह से। इसके बाद मैं फिर से दो चेन लूँगी और इसे पलट लूँगी। फिर से पहली चेन से ही हम बुनाई शुरू करेंगे। हर चेन में एक एक हाफ डबल क्रोशिया हम बढ़ा देंगे या दो दो हाफ डबल क्रोशिया भी आप बढ़ा सकते हैं। तो ये कान की शेप में हमारे पास ट्रायंगल जैसा बन जाएगा, ठीक है, इस तरह से। इसके बाद एक राउंड और कंप्लीट करके मैं इस धागे को तोड़ दूंगी और ये इसके जैसा बन जाएगा, ठीक है। तो ये मैंने कंप्लीट कर लिया है। मैं इस तरह से इस धागे को अब इसी में मर्ज कर दूंगी और इसको मर्ज करने के बाद जब इसकी पूरी फिनिशिंग हो जाएगी तो मैं इसको इसमें स्टिच कर दूंगी। ये देखिए दोनों साइड हम एक एक कान को लगा के इसमें सुई धागे से स्टिच कर देंगे। इस तरह से सुई को निकाल के कान को थोड़ा सा खड़ा करके हम लगाएंगे। इस तरह से हम सुई से इसको सिल देंगे और सिलने के बाद मैं दोनों कान स्टिच करने के बाद मैं आपको दिखाती हूँ कैसा दिखता है ये। ये देखिए मैंने दोनों कान इसमें लगा लिए हैं। अब हम इस पर लगाने के लिए एक छोटी सी बॉ बनाएंगे इस तरह से।
और इसमें इस तरह से हुक को फंसाएंगे। अब यहाँ पे हम छः चेन बनाएंगे, ठीक है। छः चेन बनाने के बाद ये जो पाँचवें नंबर की चेन है इसमें हम पांच डबल क्रोशिया निकाल लेंगे। तो पहले तो हम दो चेन लेंगे, वो दो चेन एक फंदे की तरह हो जाएंगी। उसके बाद चार हाफ डबल क्रोशिया और निकाल लेंगे इस तरह से पाँचवें नंबर की चेन में, ठीक है। सॉरी, हाफ डबल क्रोशिया नहीं, इसमें हमें डबल क्रोशिया बनानी है, ओके। डबल क्रोशिया से हम इस बॉ को बनाएंगे। और ये जो हमारी चेन है इसमें हम एक एक सिंगल क्रो डबल क्रोशिया आप बना लेंगे, सिंगल सिंगल एक एक डबल क्रोशिया बनाएंगे, ठीक है, हर चेन में। और जो लास्ट वाली चेन है उसमें हम फिर से पांच डबल क्रोशिया बना लेंगे, जैसा कि हमने पहले स्टार्टिंग में किया था। ये देखिए इस साइड भी मैं पांच डबल क्रोशिया बना लूँगी एक ही चेन में, जैसे दूसरी साइड किया था। जैसे हम अपने जूते के लिए शू सॉल बनाते हैं ना, बिल्कुल उसी तरह से हम यहाँ पे भी बनाएंगे। इस तरह से पांच डबल क्रोशिया एक ही चेन में बनाने के बाद ये थोड़ा दूसरी साइड घूमने लगेगा। उसके बाद ये जो हमने सिंगल सिंगल डबल क्रोशिया निकाली है, इनके सामने भी एक एक सिंगल सिंगल डबल क्रोशिया निकाल लेंगे। चारों डबल क्रोशिया के सामने एक एक डबल क्रोशिया सिंगल सिंगल निकाल लेंगे इस तरह से। मैं अब बिल्कुल लास्ट में पहुंच गई हूँ। लास्ट में पहुंचने के बाद मैं स्लिप स्टिच लगा के सबसे पहले वाली चेन में और इस राउंड को ख़त्म करूँगी। अब यहाँ से मैं दो चेन लेके दूसरा राउंड शुरू करूँगी और पहले वाली चेन से ही मैं एक डबल क्रोशिया निकालूंगी। उसके बाद ये जो हमने पांच डबल क्रोशिया ली थी, इसके ऊपर की हर चेन में हम दो दो डबल क्रोशिया ले लेंगे, हर चेन में दो दो, और जो सिंगल सिंगल डबल क्रोशिया है उनके ऊपर सिंगल सिंगल डबल क्रोशिया। इस तरह से हम ये दूसरा राउंड कंप्लीट कर लेंगे। अब इसके लिए देखिए मुझे बॉ बनाने के लिए इसे बीच में से सिलना होगा, तो अब मैं इसको सुई धागे से इस तरह से सिल दूंगी। ये देखिए बिल्कुल इस तरह से जैसे दिख रहा है आपको वीडियो में, आप बिल्कुल इस तरह से इसको खींच लें और इस तरह से इस पे धागा सा लपेट दें, तो ये आपकी एक छोटी सी बॉ तैयार हो जाएगी इस तरह से। और सुई से अब इसको हम मास्क पे स्टिच कर देंगे। बिल्कुल कान के नीचे रखें आप इसको इस तरह से साइड में, और इसको यहाँ पे आप स्टिच कर दें। और स्टिच करने के बाद मैं आपको दिखाती हूँ ये कैसा लगेगा। ये देखिए इस तरह से ये स्टिच कर दें। अब इसके हम दो आंखें लगाएंगे। आप चाहें तो दो बटन ले लें तो वो आपके लिए ज़्यादा आसान होगा। आप दो ब्लैक कलर के बटन ले लें। ये मैंने ऊन से ही ब्लैक कलर का एक सर्कल बना लिया था, तो इस तरह से मैंने दो सर्कल यहाँ पे स्टिच कर दिए ब्लैक कलर से बना के। अब हम इसकी जो किटी की साइड में मूछें जैसी होती हैं वो हम बनाएंगे किटी का डिज़ाइन देने के लिए। इस तरह से हम ब्लैक कलर की ऊन से इसमें इस तरह से डिज़ाइन बना देंगे किटी का, पूरा फेस का। और ये कंप्लीट करने के बाद मैं आपको दिखाती हूँ, सेम इसी तरह से मैं दूसरी साइड बना लूँगी और फिर कंप्लीट करने के बाद मैं आपको दिखाती हूँ कैसी लगेगी हमारी किटी। ये देखिए कितना प्यारा लग रहा है हमारा मास्क। एक येलो कलर का मैंने इस तरह से हाफ डबल क्रोशिया से छोटा सा मुंह इसका बना लिया है। इस तरह से आप इस पर बना के सुई धागे से इसे सिल दें और आप चाहें तो अपने group name के इस तरह से face mask बना सकते हैं। ये देखिए मैंने एक ग्रुप के लिए उसके नेम का ये face mask बनाया है और इसमें अंदर इस तरह से कॉटन का कपड़ा स्टिच कर सकते हैं इस तरह से। इसी तरह आप इसमें भी एक कपड़ा स्टिच कर लें मैचिंग का और ये मास्क आपका बिल्कुल तैयार है। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरी वीडियो को लाइक करें। Okay bye.